दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं IQOO 12 5G smartphone के बारे में। ये वाला स्मार्टफोन इंडिया में काफ़ी जल्दी लॉन्च होने वाला है। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ इस स्मार्टफोन के लीक प्राइस के बारे में, स्पेसिफिकेशंस के बारे में एंड इस स्मार्टफोन की लॉन्च डेट के बारे में। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो में बने रहेगा एंड तक। चलिए शुरू करते हैं। बात करें इस स्मार्टफोन के डिजाइन की, तो दोस्तों कुछ ऐसा दिखने वाला है iQOO 12 5G smartphone. Back side से यहाँ आपको पोर्टल डिजाइन देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे आपको तीन कैमरा की हाउसिंग देखने के लिए मिलेगी बैक साइड में, रियर फ्लैश यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगी, नीचे iQOO की ब्रांडिंग यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगी। फ्रंट साइड से बात करें तो फ्रंट साइड से यहाँ पे आपको पंच होल के साथ में डिस्प्ले देखने के लिए मिलेगा, सेंटर पंच होल होने वाला डिस्प्ले एंड ओवरऑल डिजाइन जो देखा जाए काफ़ी अच्छा है देखने के लिए। इस स्मार्टफोन की जो थिकनेस है वो 8.1 mm होने वाली है एंड इस स्मार्टफोन का वेट होगा 198.5 ग्राम। तो कैरी करने में भी ईजी होगा एंड देखने में काफ़ी अच्छा है स्मार्टफोन। मेरे को डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा पसंद आया, आप लोगों को डिज़ाइन कैसा लगा आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। बात करें इस स्मार्टफोन की बिल्ड क्वालिटी की, तो दोस्तों यहाँ पे आपको ग्लास बैक देखने के लिए मिलेगी। इस स्मार्टफोन में एल्यूमिनियम एलॉय का फ्रेम देखने के मिलेगा and I P six eight rated होगा स्मार्टफोन, तो water and dust resistant smartphone होने वाला है। ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी होने वाली है। बात करें इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले की, तो यहाँ पे आपको 6.78 इंचेस की 2K resolution के साथ में ई सेवन एमोलेड डिस्प्ले देखने के लिए मिलेगी, जिसमें कि आपको 144 हर्ट्ज का फास्ट रिफ्रेश रेट देखने के लिए मिलेगा। 3000 निट्स की पीक ब्राइटनेस यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगी। 10 बिट कलर्स के साथ में आने वाले डिस्प्ले, 20:9 का एस्पेक्ट रेशियो होगा एंड 452 PPI की पिक्सल डेंसिटी आपको इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिलेगी। तो डिस्प्ले के अगर मामले में बात की जाए तो काफ़ी तगड़ा स्मार्टफोन होने वाला है, हाई रिफ्रेश रेट के साथ में आएगा, सैमसंग का पैनल होने वाला है एंड ब्राइटनेस तो इस स्मार्टफोन की काफ़ी कमाल की होने वाली है। ओवरऑल डिस्प्ले आपको काफ़ी अच्छी देखने के लिए मिलेगी। बात करें कैमरास की, तो यहाँ पर आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने के लिए मिलेगा इस स्मार्टफोन में, जिसमें कि आपको 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा देखने के लिए मिलेगा OIS के साथ में एंड जो सेकेंडरी सेंसर होगा वो भी होगा 50 मेगापिक्सल का ultra wide angle lens, 119 degree के फील्ड ऑफ व्यू के साथ में आएगा, ऑटो फोकस के साथ में आने वाला है एंड जो टर्सरी सेंसर होगा वो होगा 64 मेगापिक्सल का पेरिस्कोप टेलीफोटो लेंस, जिसमें कि आपको 3x optical zoom देखने के लिए मिलेगा, 100x digital zoom यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा एंड OIS के साथ में आने वाला है सेंसर भी। तो ओवरऑल जो कैमराज होंगे इस स्मार्टफोन के काफी तगड़े होने वाले हैं बैक साइड से। सेल्फी कैमरा की बात करें तो यहाँ पे आपको 16 मेगापिक्सल का सेंटर पंच होल के साथ में सेल्फी कैमरा देखने के लिए मिलेगा। सेल्फी कैमरा भी काफी अच्छा होने वाला है। ओवरऑल कैमरा इस स्मार्टफोन के काफी तगड़े होने वाले हैं। बात करें परफॉर्मेंस की, तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 8 जेन 3 चिपसेट, जो कि 4 एन एम आर्किटेक्चर पे बना है, अड्रेनो के 750 जीपीयू के साथ में आता है एंड इंडिया का पहला स्मार्टफोन होने वाला है iQOO 12 smartphone जो कि स्नैपड्रैगन 8 जेन 3 के साथ में आने वाला है। ओवरऑल जो परफॉर्मेंस होने वाली है इस स्मार्टफोन में काफी तगड़ी आपको देखने के लिए मिलेगी, चाहे आप गेमिंग करें, मल्टीटास्किंग करें, किसी भी तरह यूज़ करें, इस स्मार्टफोन का जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी तगड़ा आपको देखने के लिए मिलने वाला है। Twelve G B slash sixteen G B यहाँ पर आपको L P D D R five X RAM देखने के लिए मिलेगी and two fifty six G B slash five one two G B U F S four point O storage आपको इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिल जाएगा। तो रैम एंड स्टोरेज के मामले में भी आपको इस स्मार्टफोन में कोई दिक्कत नहीं आने वाली। बात करें बैटरी की, तो यहाँ पर आपको पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी देखने के लिए मिलेगी एंड वन ट्वेंटी what की फास्ट चार्जिंग भी आपको इस स्मार्टफोन में देखने के लिए मिल जाएगी। तो बैटरी एंड चार्जिंग भी काफ़ी तगड़ी होने वाली है इस स्मार्टफोन में।
मल्टीमीडिया की बात करें तो यहाँ पे आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर्स देखने के लिए मिलेंगे, तो जो मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस है वो भी काफ़ी अच्छा होने वाला है आपका। बात करो ऑपरेटिंग सिस्टम की तो फन टच ओएस 14 के साथ में आएगा स्मार्टफोन, जो कि एंड्रॉइड 14 पे बेस्ड होने वाला है। तो यूआई एक्सपीरियंस भी आपका काफ़ी तगड़ा होने वाला है। बात करें कनेक्टिविटी की तो यहाँ पे आपको 5G की कनेक्टिविटी के साथ में देखने के लिए मिलेगा स्मार्टफोन। डुअल 4G volt होगा, वाईफाई 6 एंड वाईफाई 7 यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा, ब्लूटूथ 5.4 होगा, जीपीएस का सपोर्ट होगा, एनएफसी का सपोर्ट होगा एंड इस स्मार्टफोन में आपको आईआर ब्लास्टर भी देखने के लिए मिलेगा। तो ओवरऑल कनेक्टिविटी के मामले में यहाँ पे आपको सारे ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाएंगे। बात करें सिक्योरिटी की तो यहाँ पे आपको फेस अनलॉक के साथ में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने के लिए मिलेगा, जो कि काफ़ी फास्ट अनलॉक होता है। बात करें पोर्ट्स एंड बटन्स की तो यहाँ पे आपको USB type C charging port देखने के लिए मिल जाएगा, पावर ऑन बटन होगा, वॉल्यूम रॉकर बटन होगा। बात करें कुछ और फीचर्स की तो यहाँ पे आपको iQOO की तरफ से सुपर कंप्यूटिंग चिप देखने के लिए मिलेगी, जिसका नाम होगा Q1 chip and ये चिप काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करने वाली परफॉर्मेंस को इंप्रूव करने के लिए। तो ओवरऑल एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा होने वाला है। सिक्स के vapour chamber cooling system यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा with four zone layers and तो गेमिंग कितनी भी कर लो, चाहे कितनी भी मल्टीटास्किंग कर लो, आपका स्मार्टफोन जो है हीट नहीं करने वाला, आपको हीटिंग इश्यूज इस स्मार्टफोन में देखने के लिए नहीं मिलने वाले। काफ़ी ज़्यादा बड़े यहाँ आपको large X axis linear motors देखने के लिए मिलेंगे, तो वाइब्रेशन जो होने वाली है वो काफ़ी अच्छी होने वाली है, वाइब्रेशन एक्सपीरियंस आपका काफ़ी अच्छा होने वाला है। बात करें इस स्मार्टफोन के कलर्स की तो ये स्मार्टफोन दो कलर वेरिएंट्स में इंडिया में लॉन्च हो सकता है, लेजेंड एंड अल्फा कलर में। बात करें इस स्मार्टफोन के प्राइस की तो दोस्तों कहा जा रहा है इस स्मार्टफोन का जो इंडिया में प्राइस होने वाले लीक्स के मुताबिक वो बिलो सिक्सटी के यानी कि साठ हज़ार रुपये से कम होने वाला है। एंड लीक्स की माने तो इस स्मार्टफोन का जो बेस वेरिएंट होने वाला है वो इंडिया में फिफ्टी सिक्स ट्रिपल नाइन, जी हाँ दोस्तों छप्पन हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस में आपको देखने के लिए मिल सकता है। ये सिर्फ लीक्स हैं, आ, कोई कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन पॉसिबिलिटी यही है कि इसी प्राइस पॉइंट पे लॉन्च हो। एंड दोस्तों अगर स्मार्टफोन इस प्राइस पॉइंट पे इंडिया में लॉन्च होता है तो क्या आप लोग इस स्मार्टफोन को बाय करना चाहेंगे या फिर नहीं करना चाहेंगे, आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। बात करें इस स्मार्टफोन की लॉन्च डेट की तो दोस्तों iQOO ने ऑफिशियली कंफर्म कर दिया है कि स्मार्टफोन ट्वेल्थ दिसंबर को इंडिया में लॉन्च होगा। जी हाँ दोस्तों बारह दिसंबर को आपको इंतजार करना पड़ेगा इस स्मार्टफोन के लॉन्च के लिए। यही तो कुछ बात है जो मैं आपको iQOO 12 5G smartphone के बारे में बताना चाहता था। आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।